जब सत्ता की ताकत के सामने सवाल कमजोर पड़ जाए तो आवाज बुलंद करनी पड़ती है। बोल कि लब आजाद हैं तेरे, Newsclick पर मेरे साथ।
बोल के लब आजाद है तेरे, बोल ज़बां अब तक तेरी है।
बोल के लब आजाद हैं तेरे, और आज मेरे बोल रफाल पर सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला आया है उस पर। तो जैसा कि मीडिया में प्रोपेगेंडा चालू हो गया है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पूरी तरह से दोषमुक्त करार दिए जा चुके हैं।
सर्वोच्च अदालत के फैसले का स्वागत करता हूं। आज सत्य की जीत हुई है। आजादी के बाद एक कोरे झूठ के आधार पर देश की जनता को गुमराह करने का इतना बड़ा प्रयास कभी नहीं हुआ। और ये दुर्भाग्यपूर्ण बात है कि ये प्रयास देश की सबसे पुरानी पार्टी Congress पार्टी के अध्यक्ष के द्वारा किया गया। Congress अध्यक्ष ने अपने और अपनी पार्टी के तत्काल फायदे के लिए झूठ का सहारा लेने की एक नई राजनीति की शुरुआत की। और मैं मानता हूं कि सुप्रीम कोर्ट का आज का जजमेंट झूठे आरोप लगाने की राजनीति के मुंह पर तमाचा है, चाटा है।
कुछ पत्रकार तो यह कह रहे हैं कि चौकीदार चोर नहीं, चौकीदार प्योर है, यानी P U R E pure. सवाल यह कि क्या यह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए बड़ी राजनीतिक जीत है? तो मेरा जवाब है हां, यह प्रधानमंत्री के लिए बहुत बड़ी राजनीतिक जीत है। अब यह देखना है कि Congress इसके जवाब में क्या कहती है।
We have maintained from day go, and that's why Congress party chose and decided never to go to Supreme Court or invoke its jurisdiction. We went to Parliament, and even today we are in Parliament demanding a JPC. We went to CAG, which is the other forum where this matter can be examined. And if government has nothing to hide, if Modi ji and his government has committed no corruption, then I challenge him today on behalf of the Indian National Congress to submit to a JPC probe.
मगर क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दोषमुक्त हो जाते हैं? देखिए, राजनीतिक जीत और दोषमुक्त होना ये दोनों बहुत बहुत बड़ी चीज है, दोनों में बुनियादी फर्क है जो इस प्रस्तुति में मैं आपको समझाने वाला हूं। आप मेरे एक एक शब्द पर गौर करें। देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको यह बताना चाहूंगा कि सुप्रीम कोर्ट ने आज कहा क्या। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि देखिए, जो प्रक्रिया थी उस पर किसी तरह का कोई शक करने की वजह नहीं है, लिहाजा जांच की जरूरत नहीं है।
सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि जो इसकी, जिसमें पैसा कितना लगा, प्राइसिंग, इस पर उसका कोई काम नहीं है, उसको दखल देने की कोई जरूरत नहीं है। तीसरा बड़ा मुद्दा, Anil Ambani को ऑफसेट पार्टनर क्यों चुना गया? Anil Ambani की कंपनी को ऑफसेट पार्टनर क्यों चुना गया? यह काम केंद्र सरकार और वेंडर यानी Dassault के बीच का मामला है। दोस्तों, दरअसल मुद्दा कहीं और नहीं बल्कि यही दो मुद्दे हैं कि Anil Ambani को क्यों चुना और इसके अलावा यह कि प्राइसिंग, प्राइसिंग में पारदर्शिता क्यों नहीं। मैं कुछ सवाल आज पूछना चाहूंगा सुप्रीम कोर्ट के इस ऑब्जर्वेशन पर। पहली बात मैं पूछना चाहूंगा कि जब बीसीसीआई के संविधान पर आप अपना फैसला सुना सकते हैं तो रफाल की प्राइसिंग पर या Anil Ambani को क्यों चुना गया बतौर पार्टनर, आप इस पर टिप्पणी क्यों नहीं कर सकते हैं? क्या यह बात जायज नहीं है? मैं यह भी पूछना चाहूंगा कि प्रक्रिया में क्या धांधली हुई, क्या इसके तमाम तर्कों पर गौर करने की जरूरत नहीं थी? क्या इसके संदर्भ में कोर्ट में इंक्वायरी की जरूरत नहीं थी या एक कोर्ट मॉनिटर्ड इंक्वायरी की जरूरत नहीं थी? और आज मैं पूछना चाहूंगा कि वो भक्त तमाम कहां हैं जो अब से कुछ ही दिनों पहले सबरीमला और राम मंदिर पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले को लेकर उस पर उंगलियां उठा रहे थे। और मोदी भक्तों को भूल जाइए, केंद्र सरकार में मंत्री कौन? गिरिराज सिंह, उत्तर प्रदेश के deputy chief minister Keshav Prasad Maurya, BJP के महासचिव राम माधव, ये तमाम लोग सुप्रीम कोर्ट पर सवाल उठा रहे थे, मगर आज सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले का जश्न मनाया जा रहा है। दोस्तों, मैंने शुरुआत में क्या कहा? मैंने कहा कि रफाल पर जो फैसला आया है वो प्रधानमंत्री की राजनीतिक जीत हो सकती है, क्योंकि अब इसके बाद वो Congress पर हमला करेंगे, मगर वो दोषमुक्त नहीं हो सकते और इसकी वजह अब मैं आपको गिनाने वाला हूं। देखिए, आरोप क्या था? आरोप यह था कि रफाल रक्षा समझौते में Anil Ambani को चुनने का दबाव मोदी सरकार ने फ्रांस सरकार पर बनाया और इस बात की तस्दीक किसी और ने नहीं बल्कि उस वक्त के राष्ट्रपति फ्रांसवा Hollende ने अपने एक इंटरव्यू में कहा था। और उसने क्या कहा था कि देखिए, Anil Ambani को चुनने में हमारा कोई किरदार नहीं था, हमारा कोई किरदार नहीं था, हम पर दबाव बनाया था मोदी सरकार ने। तो आपको यह सवाल करना चाहिए कि मोदी सरकार ने Anil Ambani को लेकर दबाव क्यों बनाया फ्रांस सरकार पर? और यह बात दोस्तों खुद Anil Ambani की कंपनी के जो सालाना रिपोर्ट्स हैं उसके आधार पर आया, यह मेरे दिमाग की उपज नहीं है या किसी मोदी विरोधी या किसी विपक्ष के दिमाग की उपज नहीं है।
हमको, हम आपको बताना चाहेंगे कि Dassault और Anil Ambani के बीच में जैसे ही यह संयुक्त साझेदारी हुई तो Anil Ambani की एक लॉस मेकिंग वेंचर, यानी कि उनकी ऐसी कंपनी जो नंबर वन जबरदस्त नुकसान से गुजर रही थी, नंबर टू वो स्टॉक मार्केट में लिस्टेड नहीं थी, उसमें 40 मिलियन यूरो लगाए। एक ऐसी कंपनी जिसका जीरो रेवेन्यू था, इस निवेश के साथ ही उसे दो सौ चौरासी करोड़ का फायदा हुआ। और यह फायदा किसे हुआ दोस्तों? यह फायदा हुआ Anil Ambani की Reliance इंफ्रास्ट्रक्चर को, जिन्होंने Reliance airport developers limited RADL जिसका नाम दिया जाता है। सवाल मेरा यह कि आखिर Dassault ने एक ऐसी कंपनी में निवेश क्यों किया जो लॉस मेकिंग था? और देखिए, जब आपने फैसला किया कि हम इतनी कीमत पर इनके इतने शेयर खरीदेंगे, तो क्या Dassault यह फैसला नहीं करता कि हमें ऐसी कंपनी के शेयर खरीदने चाहिए जो फायदे में हो, जो नुकसान में ना हो? क्या यह चीज आपके कान नहीं खड़े करता? क्या इसके जरिए आपको सवाल नहीं करना चाहिए कि आखिर Dassault ने Anil Ambani को ही क्यों चुना? नंबर एक। नंबर दो, उनकी ऐसी कंपनी में इन्वेस्टमेंट क्यों किया जो लॉस मेकिंग थी? नंबर एक, ये एक अनलिस्टेड कंपनी थी। नंबर दो, नुकसान में चल रही थी। नंबर तीन, आपने यह भी फैसला नहीं किया कि आखिर, कि आखिर क्या वजह थी कि इसके टर्म्स एंड कंडीशंस क्या थे शेयर खरीदने के। देखिए, मैं आपको कुछ चीजें बचाना चाहूंगा और मैं चाहूंगा कि आप इस टाइमलाइन पर, यानी कि जो मैं आपको एक एक तारीख बताने वाला हूं, इस पर गौर कीजिएगा। 10 अप्रैल 2015, यह वो दिन है 10 अप्रैल 2015 जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रफाल डील की घोषणा की। दूसरी तारीख पे गौर कीजिए, जुलाई 2015 को Reliance एरोस्ट्रक्चर ने महाराष्ट्र सरकार को जमीन के लिए याचिका दी। यानी पहले फैसला होता है अप्रैल 2015 को और फिर जुलाई, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, यानी कि तीन महीने बाद वो महाराष्ट्र में जमीन के लिए याचिका Reliance लगाता है, Anil Ambani की Reliance लगाती है। अगस्त 2015 में तिरसठ करोड़ में मिहान नागपुर में जमीन दे दी जाती है, यानी कि दो महीने बाद उसे जमीन मिल जाती है। और जमीन के लिए पेमेंट जुलाई 13 2017 को हो जाती है, काफी देर से, यानी कि दो साल बाद। 2015 में उन्हें जमीन मिल गई मिहान नागपुर में, और पेमेंट कब की उन्होंने? दो साल बाद। अब मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं, क्योंकि सीएनबीसी को इंटरव्यू में Dassault के जो सीईओ थे Eric Tappier ने कहा था कि हमने Reliance को इसलिए चुना क्योंकि Reliance के पास जमीन थी।
अब मैंने आपको क्या बताया, फैसला कब हुआ था, घोषणा कब हुई थी? 10 अप्रैल 2015 को। और Eric Tappier जो कि सीईओ हैं Dassault की, वो क्या कह रहे हैं कि उन्होंने Reliance को इसलिए चुना कि उनके पास जमीन थी। Eric Tappier ने जो गलत बयानी की है वो यहीं पर एक्सपोज हो जाती है, क्योंकि जब यह समझौता हुआ था उस वक्त Reliance के पास जमीन नहीं थी, Anil Ambani के पास जमीन नहीं थी, नंबर एक। नंबर दो, Dassault ने Anil Ambani के उस कंपनी में निवेश किया जो नुकसान में चल रही थी। मैं आपको बताना चाहूंगा जो पूरा डिटेल क्या है इस समझौते का, वो अपने आप में बहुत दिलचस्प है। पब्लिक फाइलिंग में, और ये मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहूंगा, पब्लिक फाइलिंग जो Reliance इंफ्रास्ट्रक्चर ने किया है उसके मुताबिक उन्होंने Reliance एयरपोर्ट डेवलपर्स लिमिटेड में 34.7% स्टेक बेचे Dassault एविएशन को साल 2017-18 में। मुनाफा कितना हुआ? दो सौ चौरासी दशमलव एक नौ करोड़। और शेयर्स कितने खरीदे? चौबीस हजार तिरासी हजार नौ सौ तेईस शेयर्स, दस रुपए प्रति शेयर की कीमत में। यानी कि गलत बयानी दोस्तों यहीं पर एक्सपोज हो जाती है। और वो गलत बयानी यहां पर क्या है कि पहली बात उन्होंने कहा कि Reliance के पास जमीन थी इसलिए हमने समझौता किया। दूसरी गलत बयानी ये कि हम पर सरकार का दबाव था, मोदी सरकार का दबाव था कि हम Anil Ambani को चुनें। मुद्दा यह है दोस्तों, और सुप्रीम कोर्ट ने इस मुद्दे पर जाने से सिरे से मना कर दिया है। अब मेरा यह मानना है कि इस मामले में किसी और को नहीं बल्कि एक जेपीसी बनना चाहिए, एक जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी, और उससे इस बात की जांच करनी चाहिए। और आप जानते हैं सबसे दिलचस्प बात यह है, और वो मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहूंगा, सुप्रीम कोर्ट यह कहता है, it is no doubt true that the company has come into being in the recent past, but the press release suggests that there was possibly an arrangement between parent Reliance Company and Dassault from 2012. Supreme Court में इस बात को लेकर जिक्र किया है कि 2012 से यह समझौता चल रहा है। देखिए 2012 से समझौता नहीं चल रहा है, 2015 से। उस वक्त मुकेश अंबानी की कंपनी थी। मुकेश अंबानी और Anil Ambani में जमीन आसमान का फर्क है, दोनों में टकराव है, भाई जो है जुदा हो चुके हैं। तो मैं ये जानना चाहता हूं कि सुप्रीम कोर्ट में असमंजस क्यों? हो सकता है मेरी अपनी समझ गलत हो, मगर यह असमंजस क्यों दिखाई दे रहा है सुप्रीम कोर्ट के ऑब्जर्वेशन में? तो देखिए, एक बात स्पष्ट हो चुकी है कि जो भी आपसे यह कह रहा है कि मोदी सरकार दोषमुक्त हो चुकी है, वो आपको भ्रमित कर रहा है, वो आपको गलत जानकारी दे रहा है। ऐसा कुछ नहीं हुआ। राजनीतिक जीत अवश्य हो सकती है, क्योंकि अब इसके बाद क्या होने वाला है, हर सभा में जाकर BJP इस मुद्दे को उठाएगी। अब Congress इसे किस तरह से खेलेगी ये देखने लायक बात है, मगर Congress के खिलाफ जो बात जाती दिख रही है कि इस वक्त तमाम जो न्यूज चैनल्स हैं वो भी एक तरह से मोदी की जय जयकार करेंगे। जैसे कई पत्रकार कह रहे हैं कि चौकीदार चोर नहीं, चौकीदार प्योर है। तो यह था बोल के लब आजाद है तेरे। आ, मैं चाहूंगा कि आप लाइक, शेयर और Newsclick के इस चैनल को सब्सक्राइब करें और Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।